हेई हलो एवरिबड़ी गाइज आप है अभी XNX के लाइव प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे आप देख पा रहे है रियल अकाउंट जी हाँ रियल अकाउंट जहाँ पे आप बैलस देख पा रहे है 2446 US डॉलर का और एक लाइव ट्रेड यहाँ पे चालू है देखेंगे आप आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसे सेट कर सकते हो XNX के प्लेटफॉर्म के साथ और 4X प्लेटफॉर्म के साथ दूसरी चीज मैं बताऊंगा कैसे आप order volume को सेट कर सकते हो और कैसे आप buy और sale के signals के predictions कर सकते हो 4X के अंदर जी हाँ यार 4X ना बिलकुल ही different होता है बैनरी स दौनों के दौनों प्लेटफॉर्म में जमीन आसमान का अंतर है तो वीडियो देखना आप लूग के लिए बहुत important है आज की वीडियो में काफी सारी चीज़े cover होने वाली about 4X उसे पहले काम करो या like बटन को hit कर दो comment कर दो प्यारी सी अगर अभी नहीं करना चाते ना तो ज़्यादा important updates टेलिग्राम पेहे मिलती है और सबसे जल्दी मिलती है चलिए वीडियो को start करते हैं तो यहाँ पे ना सबसे पहले बात कर लेते हैं हम Xnex के platform के बारे में तो Xnex.com से आप जा सकते हैं इनके platform के साथ लिंक आपको description में भी मिल जाएगा वहां से जा की भी account में आप देख पा रहे हैं मेरे पास है 2446.29 USD जी हाँ तो यहाँ पे अभी मैं all पे जा रहा हूँ real account में दिखाता हूँ जी हाँ बिल्कुल real account में यह देख लीजी आप ठीक हैं यहाँ पे ना मैं इस page को refresh करके आपको दिखा देता हूँ एक बार क्योंकि क्यों क्यों क्या से यहाँ पे ना आप normal ना एक registration form है चोटा सा उसको फिल करके या देखो become a real trader करके आप यहाँ पे join कर सकते हूँ normal से steps है तो यहाँ पे आप दो option देख पा रहे हैं deposit and withdrawal का जी हाँ तो आप deposit कर सकते हैं बहुत से आतान से method हैं जो आपको normally usually देखने को मिलते हैं withdrawal के भी बहुत यहाँ आसान से method है deposit करने के बाद आपका जो amount है वो कुछ इस तरीकी से आपको दिखेगा आप बात करते हैं आप यहाँ से trade कैसे ले सकते हैं इनके USB की बात कर लेते हैं यहाँ पे आप 0.01 lot size के साथ trade ले सकते है minimum एक dollar से भी try कर सकते हैं बहुत ही कम मतलब margin रहता है यहाँ दूसरी जो चीज है demo में यहाँ पर आपको काफी काफी जाधा पैसा मल जाता है अगर आप ट्रेड लेना चाहते हो ना तो demo में इनका जो demo में भी आपको काफी पैसा मल जाता है हाला कि हलका सा net जो है वो slow जल रहा है यार अभी इसकी वाज़ा से थोड़ सी problem होरी net connectivity issue में अब क्या करना है आपको क्लिक करना है ट्रेड वाले सेक्शन पे जैसे आप ट्रेड वाले सेक्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पर आता है install metatrader for mac मतलब अभी जो मैं यूज कर रहा हूं तो आपका आजाएगा windows अगर आप windows यूज करते हो अगर आप mac यूज करते हो तो मैं क्लिक करता हूं मैं पहुंच जाओ यहाँ पर चेक कर सकते हैं profit जो थोड़ी देर पहले 0.something dollars में था 1.86 और 1.95 पर मतलब रोल होता जा रहा है profit में ठीक है कैसे होता है यह सारी चीज़े ना इसके लिए कैसे हम graph को predict कर सकते हैं for short time ठीक है आप छोटे time के लिए graph को predict करो क कोई strategy में दिमाग घुसेडने की जरुवत नहीं है सिर्फ आप historical data पे भी यह trade जो है place कर सकते हो उसके लिए क्या करना है देखिए सबसे पहले कोई भी currency को आप open कर लो उसके बाद देखो कि यहाँ पर जाईए यहाँ पर सबसे पहले आपको था candle select कर लेना है यहाँ पर area औ candle दो चीज़े हैंगे आपको select करने के लिए आपको जो select करना है वो candles को select करना है उसके बाद देखिएंगे यहाँ पर 4 hour का option आ रहा है यानि time frame का आ रहा है तो यहाँ पर आपको 4 hour 1 hour and 1 day तीनों चीज़े चेक करने है ठीक है फिर आपको trend का पता लगेगा exactly trend कहाँ पे है देखो जैसे ही मुझे एक और candle बिली downward direction में मैंने बिना सोचे समझे नीचे की तरफ trade ले लिए ठीक है तो अब मैंने क्या किया देखो मैं एक घंटे के चार्ट पर जाता हूँ और एक घंटे का चार्ट मुझे क्या बता रहा है टोटली upward trend बता रहा है लेकिन यहाँ पर आ like scenario mix है कुछ कह नहीं सकते है इस चार्ट के उपर हम कुछ जाधा predict नहीं कर सकते तो मैं जो trade लेता हूँ ना देखो अभी मैंने trade ली है basically historical data के हिसाब से लिए कि मैंने 3-4 घंटों का data देखा है एक दिन का data देखा है एक घंटे का data देखा है और उसकी हिसाब से मैंने predict किया ह है कि क्या हो सकता है market अगले कुछ मिनटों में अगले कुछ घंटों के लिए ठीक है मैं ज्यादा के लिए नहीं जाओंगा देखो दैसे मुझे 10 डॉलर का profit मलता है या बे मैं close कर दूगा trade ज्यादा बड़ी बाद नहीं है ठीक है तो यहाँ पर देखेंगे आप जो मेरा order volume था particular trade के लिए वो था 0.05 lot size ठीक है अब order volume क्या होता है देखें order volume का basically मतलब यह है कि आप कितना risk ले सकते हैं इस particular trade के उपर आपके पास जो है live account में पैसा है 2448 डॉलर तो यहाँ पर इसलिए मैंने जो size है lot का वो 5 रखा हुआ था अब आपको क्या रखना है आप 0.01 से start की जी अगर आप beginner है तो क्योंकि मैं आपको suggest करना चाहूँगा अगर आप beginner है तो आप यहाँ पे अपना ज्यादा पैसा मत invest करें कहने का मतलब है कि आप lot size minimum रखें ठीक है यह चीज़ आपको ध्यान में रखते हुए चलना है दूसरा जो चीज़ है अप आप trade कैसे place करेंगे बिल्कुल simple है बाई बिल्कुल simple अगर आप auto close का use करना चाहते है तो आप कर सकते हैं auto close का मतलब होता है यहाँ पे आपको set करना होता है TP और SL यानि take profit और stop loss टेक profit का मतलब होता है कि एक particular price range पे आके आपका profit मिल जाएगा आपको और automatically trade जो हो close हो जाएगी और stop loss का मतलब है आ इतना price range पे इतना तो यह उठा के particular डाल दो auto close में कि वह इतना मुझे take profit से यह इतना मुझे stop loss से यह simple सी बात है लेकिन मैं जो trade लेता हूँ na mostly वो without stop loss और take profit के लेता हूँ क्योंकि आर मैं ध्यान रख सकता हूँ market के उपर अगर आप ऐसा है वह ट्रेड लेली mobile jam में डाल दि और वो भी रही कि downward direction में आपको दिखाता हूँ कैसे execute होती है एक trade ठीक है मैंने यहाँ पे click कर दिया है trade और जैसी मैंने click किया है न दो position मेरी open हो गई है देखिए दूसरी position भी यहाँ पे देखिए जो 0.09 के loss पे चल रही है देखिए मैं थोड़ा सा zoom करके आपको दिखाता रहेगा और अगर आपको भाशा जो है मेरी थोड़ी तेज लग रही है या फिर आसान नहीं लग रही है तो comment करके बताओ मैं और improvements इसके अंदर जरूर कने वाला हूँ देखिए अब हमने दो जो trade है वो open कीवी है एक trade हमारी चल रही है 3.65 के profit पे और दूसरी चल रही है 0. 0.02 या 3 के profit पे तो यहाँ जिना इस तरीके से आप trade place कर सकते हो there are lots of currencies आप और भी currencies में जा सकते हो trades के लिए और believe me, believe me forex इतना मुश्किल नहीं है जितना लोग समझते है एक और चीज़, xnex का link आपको मिल जाएगा description में आप चाहें तो वहाँ से भी जा सकते है इसके साथ बाकी forex ना यार इतना मुश्किल नहीं जितना आप लोग समझते हो live account से मैंने live आपको trade कर के दिखाई है, बताया भी है, सारी चीज़ों को explain किया है, एक short course आपको करवाया है इसके लिए ठीक है, तो भाई share कर देना वीडियो को and thank you so much for watching this video till the end और एक और बाद टेलिग्र